Hello friends, welcome to saleem ki gali. और आज दोस्तों ये वीडियो मैं अपने एक सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पे बना रहा हूँ और उन्होंने कमेंट में मुझसे ये कहा कि ये जो स्टीरियो होता है सेंट्रो का, इसको कैसे खोलते हैं और जो रियर वाले स्पीकर होते हैं उनकी वायरिंग कैसे करते हैं। तो आज ये वीडियो इसी टॉपिक पर है। और दोस्तों आप भी अगर किसी चीज पर वीडियो चाहते हो तो मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं उस पर भी जरूर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा।
तो दोस्तों इसको खोलने के लिए हमें चाहिए एक स्क्रू ड्राइवर और सबसे पहले हम ये तीन डमी बटन खोलेंगे जो ऊपर ऐसे ही लगे होते हैं। इनमें कोई स्क्रू पेंच कुछ नहीं होता है, सिर्फ ऐसे ही लॉक से लॉक होते हैं, वो हमें खोलने होंगे एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से। तो स्क्रू ड्राइवर इनमें अंदर डालना है थोड़ा सा और ऐसे बाहर की साइड इसको पुल करना है और ये इजीली बाहर निकल जाएंगे। तो आप देख सकते हो कि मैं इसको कैसे बाहर निकाल रहा हूँ। और दोस्तों एक बटन तो हमारा बाहर निकल चुका है। अब ऐसे ही करके हमें दूसरे वाले बटन को बाहर निकालना है और ऐसे ही हमें बाकी के दो बटन रिमूव करने हैं। तो जल्दी से मैं ये दोनों बटन को भी रिमूव कर देता हूँ। तीनों बटन रिमूव हो चुके हैं और अब इसके पीछे दो स्क्रू होते हैं, एक इधर और एक इधर। अब हमें इन दोनों स्क्रू को खोलना होगा। तो जल्दी से मैं पहले ये दोनों स्क्रू खोल लेता हूँ, फिर तीसरे वाला स्क्रू कहाँ पे होता है वो मैं आपको बताऊंगा। दोनों स्क्रू खोलने के बाद नीचे एक छोटा सा रैक होता है, इसको निकालने के लिए इसको नीचे हल्का सा ऐसे दबाना है और अपनी तरफ खींचना है और ये इजीली बाहर निकल जाएगा। और फिर इसके नीचे यहाँ पर एक स्क्रू होता है, ये दिख रहा होगा आपको, तो इसको खोलना है। तीनों स्क्रू खोलने के बाद स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसके जो लॉक्स होते हैं उनको लूज करना है, पेचकस को इसके अंदर डालना है कुछ इस तरीके से और इसको अपनी तरफ को खींचना है। ठीक है दोस्तों, तो तभी इसके लॉक्स लूज होएंगे और ये बाहर निकल पाएगा। इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा इसके लॉक्स लूज करने के बाद आपको क्या करना है। और दोस्तों इसके सारे लॉक लूज तो हो चुके हैं, लेकिन ये अभी पूरी तरीके से बाहर नहीं आ पाएगा, क्योंकि जो हमारे एसी वेंट्स के जितने भी ये कंट्रोलर होते हैं इनके जब तक हम वायर को डिस्कनेक्ट नहीं करेंगे उसकी जगह से तो ये बाहर नहीं निकल पाएगा। और जो ये हमारा एसी और फैन का जो बटन होता है इसका भी एक कपलर होता है, वो भी हमें रिमूव करना पड़ेगा, तभी ये बाहर आ पाएगा। और इसके वायर कहाँ पर अटैच होते हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो यहाँ पर ये वायर आ रहा है ऊपर से, ये हमारे जो एसी के कंट्रोलर होते हैं एसी वेंट्स के, उसका वायर है ये वाला। एक वायर तो ये होता है और एक इसके ऊपर जस्ट ऊपर ये वाला होता है। तो हमें यही दोनों वायर यहाँ से डिटैच करने होंगे, तभी वो हमारा पूरी तरीके से बाहर निकल पाएगा। तो दोस्तों इसको डिटैच करने के लिए यहाँ से इनमें एक छोटा सा ये बटन, बटन टाइप का ही होता है समझो, इसको हमें पुश करना है और उस जो स्प्रिंग टाइप का बना हुआ है उसको अपनी तरफ को पुल करना है और ये इजीली बाहर निकल आएगा। ये देखिए दोस्तों जैसे ये बाहर निकल गया। अब हमें सेम प्रोसेस ऊपर वाले पे, ऊपर वाले वायर पे भी करना है। तो इसको इसमें भी देखो ये छोटा सा बटन दिख रहा है, इसको ऐसे दबाना है और जो स्प्रिंग टाइप का वायर दिख रहा है उसको अपनी तरफ को ऐसे खींचना है, तो ये भी बड़ी आराम से बाहर निकल जाएगा। तो अभी तो मैंने एक हाथ में कैमरा पकड़ा हुआ है तो थोड़ा मुझे मुश्किल हो रही थी निकालने में, पर ये बाहर निकल गया है आराम से। तो अब उसके बाद हमें क्या करना है, ये दोस्तों इसमें वायर अटैच होता है यहाँ पे, इसको ऐसे अपनी तरफ उठा के खींच देना है, ठीक है। ऐसे ही दूसरा वाला वायर वहाँ पे कनेक्ट होता है, तो इसको भी यहाँ से अपनी जगह से हटाना है खींच के। तो ये दोनों वायर तो यहाँ से निकल चुकी है। अब हमें एक वायर और डिटैच करना है, वो दूसरी साइड होता है, इधर आना है उसके लिए। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं कि वो वायर कहाँ पर होता है। और दोस्तों ये देखिए, ये हमारा तीसरा वाला वायर है जो यहाँ पर अटैच है, जो आप देख पा रहे होंगे ये वाला वायर, ठीक है। अब हमें इसको यहाँ से डिटैच करना है, तो इसमें भी सेम वही प्रोसेस है, उसको बटन को ऐसे पुल करना है। इसका बटन वो मेरे ख्याल से थोड़ा ऊपर की साइड है, आपको अगर देख पा रहे होंगे ये वाला बटन, तो इसको ऐसे दबाना है और उसको अपनी तरफ खींचना है वायर को, ठीक है। तो दोस्तों ये भी यहाँ से ऐसे निकल जाएगा और उसके बाद दोस्तों इस वायर को यहाँ से हटा देना है। और दोस्तों देख सकते हो ये हमारा स्टीरियो कंसोल पूरी तरीके से ओपन हो चुका है। अगर आपकी भी गाड़ी में स्टीरियो कंसोल में कोई कमी आ जाती है तो आप इसको इस तरीके से खोल सकते हो, जैसा मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है, ठीक है दोस्तों। और ये स्टीरियो को भी मैंने बाहर निकाल लिया है, इसके दोनों कपलर यहाँ से डिटैच कर दिए हैं। आप भी इसको ऐसे दोनों कपलर को बाहर निकाल के स्टीरियो को बाहर निकाल सकते हो, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों स्टीरियो कंसोल को कैसे खोलते हैं ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा। अब मैं इसको बंद कर देता हूँ, उसके बाद आपको रियर वाले स्पीकर की वायरिंग समझा देता हूँ कि कहाँ से कहाँ तक गई हुई है, ठीक है दोस्तों। और अब बात कर लेते हैं हम अपने रियर वाले स्पीकर की वायरिंग की। तो उसके लिए हमें अपने स्टीरियो को बाहर निकालना होगा और वायरिंग के डायग्राम को समझना होगा, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले मैं अपने स्टीरियो पैनल का बटन दबा के इसको बाहर निकाल लेता हूँ। जो हमारा स्टीरियो बटन का पैनल होता है वो बाहर निकल चुका है और अब हमें जो है अपने स्टीरियो को अपनी तरफ खींचना है धीरे धीरे, दोनों साइड से, पहले इधर से खींचना है और दूसरी साइड से, तो ये ऐसे बाहर निकल जाता है, ठीक है दोस्तों। बाहर निकालने के बाद हमें वायरिंग के डायग्राम को समझना है। और दोस्तों जितनी भी गाड़ियाँ होती है सबकी अलग अलग होती है और उनमें स्टीरियो भी अलग अलग कंपनी के ही होते हैं, ठीक है दोस्तों। और उनका वायरिंग का डायग्राम भी अलग अलग होता है सबका, तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। जितने भी स्टीरियो होते हैं उनके उसके हिसाब से उस पर पीछे छपा होता है उनका वायरिंग का डायग्राम। तो मेरे स्टीरियो के हिसाब से मेरा डायग्राम है, तो आप अपने स्टीरियो के डायग्राम के हिसाब से अपने रियर वाले स्पीकर के वायर की कलर चेक कर लेना। उस पर कलर भी लिखा होता है कि ये वाले कलर के वायर हमारे रियर वाले स्पीकर के और ये फ्रंट वाले के हैं, और लेफ्ट राइट भी उस पर लिखा होता है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि डायग्राम सभी के स्टीरियो पे कहाँ पे छपा होता है। और दोस्तों स्टीरियो के पीछे ये जो पर्चा लगा हुआ है इसमें सारा कुछ लिखा होता है, कौन सा वायर फ्रंट का है, कौन सा बैटरी का है और कौन सा रियर वाले स्पीकर का है, ठीक है दोस्तों। इसमें आप अपना चेक कर लेना।
और अब मैं आपको बता देता हूँ कि वायर कहाँ कहाँ से ले जानी है, क्योंकि मेरी तो फिटिंग पहले से ही हुई हुई है रियर वाले स्पीकर की और फ्रंट वाले की भी। तो सिर्फ मैं आपको बता देता हूँ कि आपको वायर यहाँ से कैसे कैसे अपने पीछे तक ले जानी है। तो दोस्तों मेरे जो स्टीरियो की रियर वाले स्पीकर की वायर है वो ऑरेंज और वाइट कलर की है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाली वायर ऑरेंज कलर की है और इस पर जो है वाइट कलर होता है, ठीक है। तो ये मेरी रियर स्पीकर की यहाँ से स्टीरियो से होके और इधर तक जा रही है, ठीक है। ये स्टीरियो में लगी हुई है अंदर, और अब ये जो है हमारी यहाँ से होते हुए इस पैनल के अंदर चली गई है और पैनल के अंदर अंदर जाते जाते ये यहाँ तक आ गई है। ये देख सकते हो, ये यहाँ से दिख भी रही है थोड़ी सी वायर ना। और दोस्तों इस वायर को पैनल के अंदर डालने के लिए हमें ये वाला स्क्रू खोलना पड़ता है यहाँ से। इसमें दो स्क्रू होते हैं, एक ये है और एक जस्ट इसके नीचे ही होता है ये वाला स्क्रू। तो हमें ये दोनों स्क्रू खोलने होंगे और हमारा पैनल यहाँ से खुल जाता है, तो हम इसमें वायर इजीली अंदर डाल सकते हैं। उसके बाद वायर को हमें डोर वाले पैनल के नीचे डालना है, ऐसे उठा के इसमें वायर डाल देनी है, बस कुछ नहीं करना है। और ऐसे ही हमें पीछे की साइड यहाँ से होते हुए वायर को पैनल के नीचे नीचे ले जाना है। मैं आपको पीछे की साइड से भी दिखा देता हूँ दोस्तों। ये वाली वायर देखो यहाँ से आ रही होगी, आपको दिख रही होगी। और यहाँ से आगे वायर ले जाने के लिए हमें ये वाला पैनल खोलना पड़ेगा। इसमें ये स्क्रू टाइप का कुछ होता है, तो इसको ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस पेचकस से खोल देना है और वायर को यहाँ से ले जाना है ऊपर तक। ये देख सकते हो दोस्तों, ये ऑरेंज कलर की वायर हमारी दिख रही है, तो ये अब यहाँ से इसके आगे सीधा स्पीकर में जाके जुड़ जाएगी यहाँ से वायर। और दोस्तों दूसरे साइड की वायर भी सेम ऐसे ही गई हुई है इधर की साइड से, ठीक है दोस्तों, जैसे मैंने अभी उधर से बताया आपको। ये देखो आप देख सकते हो इधर की वायर भी सेम ऐसे नीचे होते हुए होते हुए और आगे तक चली गई है।
तो दोस्तों ये था एक सिंपल सा प्रोसेस म्यूजिक सिस्टम की वायरिंग का। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, अगली वीडियो आने तक के लिए बाय दोस्तों।